जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग visaka इंडस्ट्री लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे, जानने का प्रयास करेंगे कंपनी ने अभी हाल ही में जो dividend देने की घोषणा की है वो कब मिलेगा, कितना रुपया मिलेगा, और हमेशा की तरह हमारा वो प्रमुख सवाल, जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी का शेयर नहीं है, क्या अगर वो अभी इस कंपनी के शेयर को बाई करते हैं तो उनको dividend मिलेगा या नहीं मिलेगा। इन सब के अलावा इस कंपनी का एक शॉर्ट फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि हमें इस कंपनी का शेयर बाई करना चाहिए या नहीं बाई करना चाहिए। एक एक चीज़ पर विस्तार से बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, कंपनी का नाम है visaka इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी मूल रूप से दक्षिण भारत की कंपनी है और इसका हेडक्वार्टर तेलंगाना में है। यह कंपनी सीमेंट प्रोडक्ट बनाती है, अर्थात फाइबर का सीट वगैरह आप देखे होइएगा, यही सब कंपनी बनाने का काम करती है। कंपनी का मार्केट कैप है दस सौ बहत्तर करोड़ रुपया, ठीक ठाक है। और अगर शेयर प्राइस की बात करें तो शेयर प्राइस है छः सौ इक्यावन रुपया और हाई लगा चुका है कंपनी आठ सौ चौहत्तर रुपये का, अर्थात कंपनी का शेयर प्राइस अभी तक अधिकतम आठ सौ चौहत्तर रुपया के आसपास गया है। अब हम लोग बात करते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के मीटिंग का। कल यानी कि बाईस जनवरी को कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का मीटिंग हुआ और इसमें दो प्रमुख बातें निकलकर सामने आई। एक है कि इंटरिम dividend देने जा रही है कंपनी, और एक है कंपनी ने अपने जो वाइस प्रेसिडेंट थे कंपनी सेक्रेटरी उनको बदल दिया है और नया जो व्यक्ति कंपनी के सेक्रेटरी बने हैं उनका नाम है रामाकांत कानापुली। दक्षिण भारत के लोगों का ऐसा ही नाम होता है। उनको कंपनी के वाइस प्रेसिडेंट सह कंपनी सेक्रेटरी बनाया गया है। अब हम लोग कंपनी के इंटरिम dividend के बारे में बात करेंगे, लेकिन उसके पहले जानेंगे कि कंपनी पिछली बार मतलब कंपनी का पास्ट में dividend हिस्ट्री कैसा रहे उसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए, जब हम कंपनी के dividend हिस्ट्री की बात करते हैं तो साल में कंपनी दो बार dividend देती ही देती है, यह अच्छी बात है। और कंपनी पाँच से दस रुपये प्रति शेयर dividend देती है, यह भी ठीक ठाक है। अब हम लोग बात करते हैं अभी जो कंपनी ने dividend देने की घोषणा की है वो कब मिलेगा और कितना रुपया मिलेगा। देखिए, कंपनी सात रुपये प्रति शेयर dividend देने जा रही है, यानी कि एक शेयर पर आपको सात रुपया मिलेगा और फेस वैल्यू है दस रुपया, यानी कि जब आप दस रुपये के फेस वैल्यू पर सात रुपये का dividend कैलकुलेट करेंगे तो करीब करीब सत्तर प्रतिशत के आसपास आएगा, जो ठीक है। और रिकॉर्ड डेट रखा गया एक फरवरी दो हज़ार बाईस, यानी कि एक फरवरी के पहले तक अगर आप इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आते हैं तो आपको dividend दिया जाएगा। और आपको अगर आपके पास इस कंपनी का शेयर नहीं है तो आप अट्ठाईस जनवरी तक अगर इस कंपनी के शेयर को बाई करते हैं तो आप एक फरवरी के पहले तक आप इस कंपनी के रिकॉर्ड लिस्ट में आ जाएगा और आपको भी dividend मिलेगा। और dividend जो कंपनी देगी वो आपके बैंक अकाउंट में इक्कीस फरवरी के पहले तक आ जाएगा, मतलब बीस बाईस दिन का, मतलब तीन सप्ताह में आपका dividend आपके बैंक अकाउंट में आ जाता है। अब थोड़ा सा हम लोग इसके होल्डिंग पैटर्न्स को देखते हैं और होल्डिंग के चार्ट को समझने का प्रयास करते हैं। देखिए, कंपनी में प्रमोटर्स की होल्डिंग है पैंतालीस पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत, ठीक है, और पब्लिक का इसमें हिस्सेदारी है अड़तालीस पॉइंट फाइव दो प्रतिशत। होना ये चाहिए कि कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग पब्लिक से ज़्यादा होना चाहिए, लेकिन फिर भी यहाँ कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक ठाक है। और एफ आई आई और डी I I का हिस्सेदारी सिर्फ पाँच पॉइंट जीरो तीन प्रतिशत है, मतलब होल्डिंग पैटर्न के हिसाब से देखें तब भी कंपनी ठीक है। और एनालिस्ट देखिए, इसको हंड्रेड परसेंट एनालिस्ट सजेस्ट कर रहे हैं इस कंपनी के शेयर को बाई करने के लिए। यह company all time profitable company रही है और सीमेंट उद्योग से जुड़े हुई है, तो कोई शक नहीं है कि इस, इस सेक्टर का जो फ्यूचर है काफ़ी ब्राइट होने वाला है। कंपनी के आंकड़े ठीक ठाक हैं, फंडामेंटली भी स्ट्रॉन्ग है। हालांकि इसके क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आने अभी बाकी हैं, लेकिन इस कंपनी के क्वार्टर वन और क्वार्टर टू के जो रिजल्ट आए हैं वो काफ़ी अच्छे रहे हैं। तो अगर आप इस कंपनी के शेयर बाई करना चाहते हैं सिर्फ dividend लेने के उद्देश्य से तब भी कर सकते हैं, और अगर लॉन्ग टर्म नजरिए के उद्देश्य से इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं तो और भी बढ़िया है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मैं आपके लिए ऐसे ही काम की खबर लेकर आते रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद, शुक्रिया।